राजंद्र प्रसाद यादब जी को यह सफलता यूही नहीं मिली। बलकि आत्मा तक्नीकी कर्मियों की देखरेख में बिविन्य तरह के जैविक अखाद और की टनासकों के निर्मान और इनके प्रियोग द्वारा सब्जी की खेती में रसायनों पर आने वाले खर्च को खत्म कर कम लागत से भी बिवन्य तरह के सब्जीयों की गुरवत्ता क्रिसकों के समक्ष जैविक सब्जी की खेती से आर्थिक सवलता हासिल करने का एक अनुकर्णिये उधारन में प्रस्चुत कर दिया है आईए आत्मा मधेपूरा द्वारा अस्थानिये आवसकता नुरूप सब्जी की खेती में जैविक तकनीक को बढ़ावा देने के लिए क जैविक सब्जी की खेती से आर्थिक संपन्नता हासिल कर आसपास के अनुकर्णिये उधार प्रस्चुत कर देने वाले राजंद प्रसाद यादब की राय से रूबरू कराते हैं तो सुनते हैं इनका क्या कहना है हम लोग एक किर्शक समुह का निर्मान किये हैं गठन किये हैं किर्शक समुह का नाम है स्री विश्नु किर्शक इतार्त समुह जो पूर्णता जैविक सब्जी की खेती के लिए बनाया गया है और हम लोग आत्मा के माध्यम से प्रसिक्षन पाकर के प्रखंड के माध्यम से प्रसिक्षन पाकर के किर्शी विज्ञान केंद्र मध्यपूरा के माध्यम से विज्ञानिकों के सहयोग से जैविक सब्जी की खेती का प्रसिक्षन पाए और सभी समुह के सभी किर्शकों को प्रसिक्षन मिला अब मैं खुद भी प्रसिक्षन दिया और बैग्यानिक गन भी दिये सारे लोग प्रसिक्षन पाकर के अब जेविक सब्जी करना प्रारम किये हैं इससे होता क्या है कि किर्शी के उत्पादन में फसल के उत्पादन में सब्जी के उत्पादन में लागत कम आती है आती है रसानी का खाद प्रियोग के तुल्मा में कि जह इस तरह से रसानी खाद का प्रियोग कर रहे थे हुखाद के üzि लेकिन इस खेती सोब्जी की खेती के माधियम से लागत भी कम आती है और शरीर को नुक्सान भी नहीं होता है, गुनवत्ता पुर्ण उत्पादन होता है, मार्केट भैल्यू भी दुगुना से तीगुना प्रप्त होता है, यही जैविक सब्जी खेती से हम लोगों को फाइदा हो रहा है, और हम लोग ब्यार सरकार के सहयोग से, आत्मा के सहयोग, आत्मा मध्यपूरा के सहयोग से, हम लोगों को पुर्णता जैविक सब्जी खेती का जो एस्टेट है, सिक्किम, वहाँ मध्यपूरा जिला से करीब 22 किर्थकों को प्रसिक्षन पाने के लिए भैजा गया था, वहाँ जाकर के हम लोगों ने वहाँ के साइन्टिस्ट से भ झाल